प्रेम का भूखा हूं में प्रेम ही एक सार है प्रेम से जो भजे तो भव से बेडा पार है भगवान कहते है जो मुझे प्रेम से भजता है मेरा भजन करता है किर्टन करता है मेरी भक्ती करता है तो मैं उसका भव से यानि संसार से इस माया रूपी जाल से मैं उसका बेडा पार कर देता हूं उसे माया के बंधनों से छुटकारा दे देता हूं क्योंकि ऐसा संसार में कोई भी मनुष्य नहीं है जो माया से गृषित ना हो माया में जकड़ा ना हो इस सम माया है मकान, दुकान, बीबी, बच्चे कितनी आसकती होती हमारी बच्चों में इस सम माया ही तो है यही है भगवान की माया यदि पांसो की गड़ी खो जाए तो हम पागल हो जाते हैं यही तो माया है मोदी जी ने बंद कर दिया था पांसो की नोटे तो चाहे ट्रक की ट्रक रास्ते में पड़ी रहे सौ बार निकल जाओगे दृस्टी भी नहीं डालोगे क्योंकि वो आपको कागज समझ में आएगा क्योंकि वो बंद कर दी गई इसी प्रकार से यह चलती हुई नोटे भी यह कागज के टुकडे ही हैं साथ में कुछ नहीं जाएगा एक पैसा भी एक का नोट दस का नोट भी आपकी अर्थी में नहीं रखा जाएगा हाँ आपके घरवाले ही नहीं रखेंगे एक रुपाया भी और सोना चांदी जब विक्ती मर जाता है मरणासन में उसको लिटा दिया जाता है उसको अगनी दाह के लिए तो कहते हैं मुख में सोना डाल दो तुलसी डाल दो गंगा जल डाल दो जिससे किया है तर जाए इसकी मुक्ती हो जाए लेकिन जब सोने की बारी आती तो कहते हैं थोड़ा सा थोड़ा सा डाल दो और आपने जीवन भर किलो किलो दो दो किलो दर दस किलो सोना अपनी सामर्थान सार जुटा के रख दिया और जब आप मर के चले गए तो आपको एक तोला भी सोना प्राप्त नहीं हुआ इसलिए भाईया हम ठाकुर जी का भजन करें यही अपने साथ में जाएगा यहां तो बैंकों में चाहे एक नहीं दस बीस चार कितने भी एकाउंट खुलवा लो यह एकाउंट यहीं के नहीं रह जाएंगे जो हमारी माता जी देखो भजन कर रही है कथा भी सुन नहीं है यह काउंट हो रहा है उपर यह कथा आप लोग सुन रहे हैं ना यह उपर आपके एकाउंट में जमा हो रहा है यहीं जाकर उपर काम आएगा यहां के एकाउंट काम आने वाले नहीं है